नमस्कार दोस्तों, बर्निंग DREAMS में आपका स्वागत है। अगर आप इस वीडियो को देखने के लिए आए हैं तो मैं सबसे पहले बता देता हूँ कि आपको इस वीडियो के बाद डिमोटिवेशन मिलने वाला है, ठीक है। लेकिन अकेला डिमोटिवेशन नहीं मिलेगा, डिमोटिवेशन विथ इंफॉर्मेशन मिलेगा। तो अगर आपको मोटिवेशन चाहिए तो आप इस वीडियो को ना देखें, ठीक है। अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। हम लोग जितने भी लोग हैं जो भी इस वीडियो को देख रहे होगे, या तो आप तीन कैटेगरी में से आते होगे, या तो आप लोअर क्लास के होगे, या आप लोअर मिडिल क्लास के होगे, और या फिर आप मिडिल क्लास के होगे। बहुत कम होगा मिडिल क्लास को। तो अगर हम इसको स्टैटिक्स के फॉर्म में देखें तो हमारे यहाँ लगभग 60% लोग जो होंगे वो हम लोग लोअर क्लास के होंगे, 30% जो होंगे वो लोअर मिडिल क्लास के होंगे, और 10% जो होगा वो मिडिल क्लास का होगा। अब समझना, क्लास का मतलब होता है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। क्लास जो होता है वो फाइनेंस के मामले में होता है, ठीक ना। तो अब बात करते हैं कि अगर आप भी इस कैटेगरी में हैं तो मेरी बातों को ध्यान से समझना। जो करंट मार्केट का मार्केट चल रहा है रोजगार के मामले में, सच को एक्सेप्ट करने में कोई बुराई नहीं है। जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लो सच, उतना सही होगा। मार्केट में जॉब बहुत ही कम है, ये फैक्ट है, इसको कोई नहीं काट सकता है, फैक्ट है। हर साल दर साल जॉब की थोड़ी सी स्कार्सिटी है मार्केट में। गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब की स्कार्सिटी है, पीएसयू में जॉब की स्कार्सिटी है, लेकिन जॉब आती है। ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि जॉब नहीं आती है, जॉब आती है लेकिन कम आती है, पहले की तुलना में कम आती है जॉब, ठीक है। अब बात करते हैं कि तुम किसी ब्रांच में हो, लाइक तुम इलेक्ट्रिकल में हो, सिविल में हो और मैकेनिकल में हो। बेसिकली इन तीन ब्रांच के लोगों को ज़्यादा परेशानी होती है। अगर पीएसयू या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं आती, स्टेट पीएसयू या फिर सेंट्रल का जो होता है उसमें अगर नहीं आती है तो बहुत दिक्कत होती है। तो अगर इसमें हो और तुमको पीएसयू की तरफ ध्यान देना है, पीएसयू या फिर तुम्हें गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब चाहिए, तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना दोस्त। टाइम वेस्ट करोगे बाद में तुम्हें कॉलेज निकलने के बाद तुम्हें रियलाइज होगा कि भाई मैंने कॉलेज का टाइम वेस्ट कर दिया। अगर वेस्ट किए तो रियलाइज होगा, बाद में तुम्हें पता चल जाएगा। फिर बाद में तुम पॉलिटिकल बातें मैं नहीं करूंगा कि ये नहीं हो रहा है वो नहीं हो रहा है, ऐसी बातें कुछ नहीं करूंगा। अभी सुधर, अभी संभाल लो अपने आप को। अगर तुम ईसीई से हो, सीएससी से हो, आईटी से हो, तो तुम पे एक रिक्वेस्ट है, अपने आप को ना सॉफ्टवेयर की तरफ थोड़ा सा रुझान डालो, क्योंकि जॉब वहां है, बहुत ही आसानी से जॉब वहां पे मिल जाएगी अगर तुम थोड़े से अच्छे माइंड के स्टूडेंट हो, किसी भी कॉलेज के हो, अच्छे माइंड के स्टूडेंट हो, तो तुम्हें जॉब आसानी से मिल जाएगी, ठीक ना। क्योंकि जितने भी आईटी सेक्टर में जॉब है ना, वो उसमें मैक्सिमम लोग जो तुम्हें मिलेंगे वो मिलेंगे साउथ इंडिया के, ठीक ना। नॉर्थ इंडिया के लोग उधर है, जाते ही नहीं है ज्यादा, वो तैयारी करेंगे लेकिन उधर नहीं जाएंगे। मैं किसी को बुरा भला नहीं कहूंगा, हर कोई अच्छा कर रहा है अपने लाइफ में, जो तुमने सोचा है वो अच्छा सोचा है। लेकिन एक बात हमेशा समझना कि अभी अगर कॉलेज के टाइम को यूटिलाइज नहीं करोगे तो बाद में बहुत तकलीफ होगी। बाद में तुमको फिर ये कहने पे मजबूर हो जाओगे, फिर तुम बोलोगे कि जॉब नहीं है, ये नहीं है, कोई नहीं सुनने वाला है। आज जो मैं एक और फैक्ट बता रहा हूं वो तुम्हें बता रहा हूं।
एमटेक करने के बाद, पीएचडी करने के बाद लोग एसएससी जेई में आते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। एसएससी जेई, कोई सा भी जेई पोस्ट का जो वैकेंसी आती है जिसमें कि अपर लिमिट रहता है, मतलब कि बीटेक एमटेक वाले अलाउ होते हैं, तो उसमें एमटेक आईआईटी वाले बच्चे एमटेक में आते हैं, जो एमटेक कर रहे, आईआईटी में एमटेक कर रहे होते हैं वो फिर इसमें आते हैं, जेई लेवल के जॉब में आते हैं, ऑब्वियस से आते हैं। तो तुम्हारा कंपटीशन किसके साथ होगा इसको ध्यान रखना, तुम्हारा भी निकलेगा, लेकिन इसलिए ऐसे नहीं निकल जाएगा कि तुम बस आराम से पढ़ रहे हो, बहुत ही बेसिक बेसिक चीजें पढ़ रहे हो और तुमको लग रहा है निकल जाएगा। कंपटीशन टफ होगा। जब कंपटीशन टफ होती है तो हमें तैयारी उसी के लेवल पे करनी पड़ती है। अब मैं एक बात और कह रहा हूं, ठीक ना, अपने आप को तैयार रखो कि अगर वैकेंसी नहीं भी आती है और तुम्हें जॉब की नीड है तो जॉब कहाँ पे मिलेगा। हमारे एक सीनियर है जिस उनका मैं बहुत ही रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ, और मैं उनको चाहूँगा कभी वो आए हमारे साथ। वो सिविल में है and he is doing very good in life, his life, okay, वो बहुत अच्छा कर रहे हैं अपने लाइफ में, लेकिन उन्होंने गेट और पीएसयू की तरफ नहीं ध्यान दिया। मैंने बार पूछा भैया सर आपने ऐसा क्यों नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने जो कहा वो बहुत ही सही कहा। उन्होंने कहा कि हमारी कुछ नीड होती है, हमें अपनी प्राइमरी नीड को पहले फुलफिल करना पड़ता है, उसके बाद सेकेंडरी एम्बिशन गोल, ये सब सेकेंडरी नीड होती हैं। अगर तुम्हें अपने जीने के लिए तुम्हारे पास जुगाड़ नहीं है, तुम बहुत ही मुश्किल से बैचलर ले रहे हो, तो फिर अपने पहले स्टेबिलिटी पे ध्यान दोगे। तो अगर तुम चाहते हो स्टेबिलिटी, कॉलेज के बाद तुम चाहते हो खुद को स्टेबल करना, तो अपने आप को रोजगार की तरफ देखो, कहाँ कहाँ रोजगार है। मैं तुम्हें बता नहीं रहा हूँ कि रोजगार कहाँ, लेकिन है रोजगार। मैं कह रहा हूँ कि जॉब्स हैं, लेकिन कहाँ है वो तुम्हें ढूंढना पड़ेगा। लिंक्डइन पे जाओगे, लिंक्डइन पे सर्च मारोगे कि जॉब कहाँ पे है। अगर तुम कॉलेज से निकलने के बाद तुम्हारे हाथ में एक जॉब आ जाता है ना, तो वो जो कॉन्फिडेंस होता है ना, वो कॉन्फिडेंस तुमको कोई नहीं दे सकता है, कोई भी नहीं देगा। कॉलेज के बाद अगर तुम्हारे हाथ में जॉब रहेगा तो एक तुम्हें हाई लेवल का कॉन्फिडेंस तुम्हारे अंदर रहता है। वो जो खून होता है ना, खून जो हमारे बॉडी का होता है ना, वो उबाल मारता है। उसके बाद तुम्हें लगेगा कि हम जिंदगी में कुछ और भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर तुम्हारे पास जॉब नहीं रहेगा, साल दर साल, साल दर साल तुम तैयारी कर रहे होगे तो फिर दिक्कत होगा, मोटिवेशन नहीं मिलेगा, डिमोटिवेट होगे। तो अगर आज तुम इस वीडियो को देख रहे हो तो इंफॉर्मेशन ले लो, रोजगार है, रोजगार ढूंढना पड़ेगा, ढूंढो रोजगार कहाँ पे है। ईसी वाले, सीएससी वाले, आईटी से, और आईटी वाले, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले, इन लोगों के लिए तो बहुत आसानी से रोजगार दिख, दिख जाता है। लेकिन अगर तुम ट्रिपल ई से हो, डबल ई से हो, अपने फील्ड में तुम्हें रोजगार चाहिए, तुम्हें आईटी सेक्टर में, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में नहीं चाहिए, अपने सेक्टर में चाहिए, तो तुम्हें सर्च करना पड़ेगा। लिंक्डइन इंस्टॉल करो, लिंक्डइन पे अकाउंट बनाओ, वहां पे जॉब सेक्शंस में जाओ और देखो कि करंट मार्केट में क्या-क्या जॉब है और उसमें क्या-क्या स्किल चाहिए। सिविल वाले के लिए अगर ऑटो कैड चाहिए तो ऑटो कैड सीखो, अच्छे लेवल में ऑटो कैड सीखो। मैकेनिकल वाले के लिए ऑटोमोबाइल्स, ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री में आते हैं तो तुम्हें अगर मशीन लर्निंग सीखने को मिल रहा है तो वो भी तुम्हें सीख के तैयार रखो, अपने आप को प्रिपेयर्ड रखो। हम लोग एक वार जोन में हैं और वार जोन में खुद को प्रिपेयर रखना पड़ेगा, क्योंकि यार पता है मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास के लोग को, लोगों की लाइफ जो होती है ना बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड होती है। और लेकिन प्राउड फील करना अपने आप को, कभी इस चीज़ के लिए बिल्कुल मत सोचना कि तुम लोअर क्लास से आते हो। हम सभी आते हैं दोस्त, अपने आप को बिल्कुल नहीं सोचना है, ठीक ना।
पैसा का नीड जो होता है वो एक टाइम तक होता है, उसके बाद पैसे की नीड खत्म हो जाती है, ठीक ना। लेकिन अपने आप को जो तुम बाहर निकाल रहे हो ना, ये चैलेंज है तुम्हारे लिए, हम सबके लिए चैलेंज होता है। तो अपने आप को तैयार करो, ठीक ना। मार्केट में जॉब की बहुत ही कम होगी जॉब, अपने आप को उस तरीके से तैयार करो। Thank you guys.